नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब चलिया हमारा खाराप प्रिंटिंग को अच्छे प्रिंटिंग में कॉन्भर्ट करते हैं यह है Epson का L3200 प्रिंटर और इसके सामने है हमारा लैप्तप तो यहाँ पे आप लोगों को एक सेटिंग्स करना है वो सेटिंग्स हम आप लोगों को बता देते हैं यहाँ पे जो आप लोगों का प्रिंटर दिखाए दे रहा है तो यहाँ पे आप लोगों को right mouse क्लिक करना पड़ेगा right mouse क्लिक करने के बाद आप लोगों के पास एक dashboard आजाएगा तो यहाँ पे आप लोगों को क्या सिलेक करना पड़े का चले देखते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे ओप्षन है Print Head, Nozzle Seek, Print Head Cleaning और Print Head Alignment यह तिनों को आप लोगों को सिलेक नहीं करना है Printer Setting में क्लिक करना है आप लोग Printer Setting में क्लिक कर लिजिए सिर्फ एक सेटिंग से आपका जो Printing का Quality है वो Quality बहुत अच्छा रहेगा दोस्तों तो फिदियो के साथ बनते रहे हैं तो यहाँ पे आप लोगों को Maintenance में क्लिक करना पड़ेगा Maintenance में क्लिक करने के बाद आप लोगों के पास फिर से एक Dashboard आ जाएगा तो चलिए Maintenance में क्लिक कर लेते हैं यहाँ पे आप लोगों को बहुत शारी option है तो इन option को आप लोगों को क्लिक करना नहीं है आप लोगों को यहाँ पे हम दिखा देते है Print Head Cleaning यह भी नहीं है Power Cleaning का option यहाँ पे दिखा दे रहा है पावर क्लिनिंग में आप लोग प्रेस करेंगे अ, याहां पे आप लोगको Next बटन दिखा देगा, Next बटन में आप लोग किलिक कर दिजे, इसके बाद आप लोगको 2 चेक बटन आएगा, इसको दोनों को चेक करना होए आप लोगों को तो यह दोनों चेक करते रहिएगा दोनों को चेक करने के बाद आप लोगों को एक बार ध्यान में रखना है कि आपका जो प्रिंटर है प्रिंटर में एनफ इंक होना साहिए और एक बार पावर क्लीनिंग करने के बाद 24 आवर् बहुर्ट क्लीनिंग कर रहे हो तो आप लोगों को यह धकन खोला रखना है तब ही आप watch बहुत अच्छे काम करेंगा दोस्तो आपका जो पीन्टिंग क्वालिटी है वह क्वालिटी बहुत अच्छा रहेगा दोस्तो तो यहां पर आप लोगों का यह सेटिंग करने के बाद आपका पिंटिंग क्वाल्टि बहुत अच्छा हो जाएगा दोस्तो तो इसको आप लोग एक बार जरूर त्राइ किजिए आज के लिए बस इतने ही फिर मिलते एक नाय विदे के साथ तब तक के जैहिन जैहारत